आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ चलिए स्टार्ट करते देख लेते हैं हमारा question के दिया यह सू of the solution,'s of the equation 2 sin inverse under root में into square plus 1 plus cos inverse under root में into square plus x equal to 3 pi by 2 हमें क्या बताना है हमें यह बताना हे की solution कितने 있는데요 थीक्व लेता है हमारे Pॉक्चन और गेरका है सबस्से पाराल में लिख लेता है ये हमारा function का given हमारा चो फंक्चन और के रखखः है two sign inverse यहाँ पर कितना दे रखा है root में तो कितना दे रखा है x square plus x plus कितना one और जो दूसरा function दे रखा है वो दे रखा है cos inversivity के अंदर यह value कितने दे रखी है x square plus of कितना x equal to यहाँ पर जो value कितनी है 3 pi upon कितना two तो हमारा यह given दे रखा है हमें इसी के क्या बतानी है हमें solutions बताने इस पूरे की कितने होंगे तो सबसे पहले हम बात कर लेता है कि जो यहाँ पर domain और range होती है जो range यह domain के पर हम बात करें sin inverse और cos inverse की sin inverse of x and cos inverse of x की जो मेरी domain होती है जो domain होगी वो कितनी होगी यहाँ पर आपको पता है कि कितनी होगी minus a one मां होगी मैं यह सकत हो यहां से जो x belongs करेगा वो minus one से क्या करेगा one तक करेगा अब क्यों पता है only minus one से one करेगा तो यहां पर यह value कैसी है यह अंडर root के अन्दर ہے तो यह हमेंसा value कैसी होगी greater than equal to 0 होगी यह भी हमेंसा कैसी होगी greater than equal to 0 होगी तो मैं यहां से यह कह सकता हूँ कि जो मेरी value हो 0 से क्या होगी छोटी of कितना x square plus of कितना x plus 1 of कितना less than equal to 1 और 1 से छोटी 0 से बड़ी अब मैं यहां पर यह कह सकता हूँ कि जो मेरी value आगी तो दूसरे value भी मेरी क्या होगी 0 less than equal to x square plus x less than equal to क्या होगी मेरी 1 ही होगी अब मैं यहां से यह कह सकता हूँ कि जोनों मुझे value कैसे मिलेगे वाली value मल गी तो कहां से contact लाई करेगी, मेरी यह वाली value 0 से 1 की बीच में करेगी, तो जो यहाँ पर x की value होगी, वो x की value कितनी होगी, इसके solutions कितने होगे, इसके होगे minus 1 और कितना 0, मैं यह कह सकता है यहाँ पर, तो मुझे minus 1 कितने मिल गए, 0 मिल गए, तो अगर मैं यहाँ पर निकालता हूँ, at x equal to, किस पर minus 1 पर मैं check कर लेता हूँ, कि का मेरा यह सही यह गलत है, तो at x equal to minus 1 पर किया, तो मैं left hand side लेकर चल रहा हूँ, तो मैं यह minus 1 कहाँ पूट कर देता है, और इसके अंदर, तो यहाँ कितना जाएगा, 2 of कितना, sin inverse of कितना, plus of कितना, cos inverse of कितना, 0, तो value कितने आगी, 3 pi upon कितना, 2 आगई, तो इसके लिए condition सही है, अब हम क्या करते है, at x equal to किस पर निकालते है, at x equal to 0 पर निकालते है, तो जो मेरी left hand side होगी, तो left hand side कितने होगी, 2 sine inverse of कितना, 1 plus of कितना, cos inverse of कितना, 0, तो इसके value भी कितने हैगी, 3 pi upon कितने हैगी, 2 आगी, तो इस दोनो condition क्या है, valid है, तो इसके जो number of solutions होगे, वो कितने होगे, 2 होगे, तो number of solution, number of solution, तो इस नंबर ओफ सोलूशन, तो नंबर ओफ सोलूशन कितने होगे याँपर, तू होगे, तो यही क्या मेरा आंसर है, तो हमारे कौन सा ओप्शन सही होगा, ओप्शन दी हमारे एकदम सही है, थैंक यू थैंक यू